वेलकम टू एडिटोरियल डिक्टेशन जहां आपको मिलता है सत्य, अस्य, नब्बे, सौ और 110 सब्द प्रतिमिनट के डिक्टेशन बैक टो बैक प्रातः 6 बजे डिक्टेशन से पहले हम जैसा कि आपको outlines प्रोवाइट कराते हैं कट्ःन सब्दों के और वाक्यांसों के तो आप देख सकते हैं अगर आप मौक्यानस नहीं देखना चाते या नहीं लिखना चाते तो आप डिरेक डिक्टिशन लिख सकते हैं जिस भी 스ीड की आप लिखते हों या फिर अगर आप सारी स्पीड लिखते हैं तो और भी अच्छा है तो चले इस्टार्ट करते हैं इसके कथिर वर्ड्स स्पीड की आप लिखते हो या फिर अगर आप सारी स्पीड लिखते हैं तो और भी अच्छा है तो चले स्टार्ट करते हैं इसके कठिन वर्ड्स सामाजिक संगठन सामाजिक जैसा कि आप जानते हैं सामाजिक के लिए लिखते हैं सामा या तो सा और जो लिख सकते हैं या फि तो जिस भी तरह से आप लिखते हो वह प्रिफर कर सकते हैं क्योंकि आप आप में से कुछ लोग ऐसे होते नहीं आपने तो गरत लिखा यहाइना चाहिए कि यह गलत है या फिर ऐसे नहीं लिखा जाता तो यह हमने लिखा राश्ट इस्वयम सेवक संग, next है, खत्म करना चाहता है, तो कव और तौका आक्डा लगा के मह लिग दिया, कर और ना की तरब चाहिए का चाप लगा के है, हमने जोड दिया है, कोसिस होने लगती है, कोसिस जैसे कि मैंने बताया था, कोसिस दो प्रकास से लिखा जाता है, इसी में हमने होने लगती है, चोड दिया है, अब आप कहेंगे कि होने के लिए मैंने पूरा क्यों लिखा है, लेकिन अगर हम अगर होना पड़ते हैं, तो हम उससे पढ़ते समय, या टांस्किप्ट करते समय, बहुत सारी गलतियां कर देते हैं, इसलिए हमने इसमें न जो जोड़ींगे उसमें परवधान जोड़ दिया हमने समिक्षा हो सकती है समिक्षा की fix outline होती है या fix words होते है सम और को और छह sacrific sam शमने हो सकती है झोड़ दिया है दिखा जाना चाहिए की देख देखा, हमने लिखा, एंड ज़ और न की तरप चाहिए का चाप लगाते हुए, की जोड दिया है, उसमें, लाभानवित हो सके हैं, लाभानवित आ की मातरा इसलिए राइन के उपर लिखा है, ला और भा, व मित का आगडा, और हो सके हैं, अलग हमने लिखा है, क्योंकि अग बैतर एन इसमें हमने होगा की जोड़ दिया है, सोसित वंचित, या तो आप सोसित लिखके बसे काड़ सकते हैं वंचित के लिए, या फिर सोसित लिखके बर, चर्ट, काकड़ा लगा सकते हैं, तो उससे भी सोसित वंचित पढ़ा जाता है, राजनितिक वर्ग, राजनितिक तो अगर आपको यह मेरा अच्छा लगे नहीं तो आप अपने दर से और अगर अच्छे से बना सके तो बना सकते हैं तो दत्ता त्रे के लिए द से दत्ता मैंने समझा है और त्रे के लिए त में र का आकड़ा लगा के और य जोड़ दिया है और उसमें होसबले के लिए ह जोड़ दिया है फिर स और ब और ल में एका आकड़ा हमने इसलिए जोड़ दिया है क्योंकि यह नाम है और नाम हो सतर सब्सक्राइब के दिक्टेशन फिर 80 फिर 90 फिर 100 फिर 110 सब्सक्राइब के दिक्टेशन सतर सब्सक्राइब के दिक्टेशन स्टार्ट होगा फाइब सेकेंड बाद स्टार्ट जारी रहना चाहिए संग के सह सरकार्य वाह दत्तात्रे होसबले की ओर से यह बात सायद इसलिए कही गई क्योंकि चंद दिनों पहले मोहन भागवत ने आरक्षन की समिक्षा की जरूरत जताई थी वह पहले भी कई बार आरक्षन की समिक्षा की जरूरत जता चुके हैं लेकिन वह जब भी ऐसा करते हैं तब कई दल और सामाजिक संगधन यह सोर मचाने लगते हैं कि संग आरक्षन को खत्म करना चाहता है यही नहीं संग के साथ ही भाजपा को भी आरक्षन विरोधी करार देने की कोशिस होने लगती है जब ऐसा होता है तो भाजपा भी रक्षात्मक मुद्रा में आ जाती है और इसी के साथ आरक्षन की समिक्षा का सवाल पीछे छूट जाता है ऐसा सायद इसलिए भी होता है क्योंकि आरक्षन वोट बैंक की राशनिती का हत्यार बन गया है आखिर जब अन्य सम्वैधानिक प्रावधानों की समय समय पर समिक्षा हो सकती है और जरूरत पढ़ने पर उनमें संसोधन हो सकता है तो फिर आरक्षन के संदर्भ में ऐसा क्यों नहीं हो सकता समझना कठिन है कि इसमें क्या हर्ज है कि SCST आरक्षन के साथ अन्य पिछडे वर्गों को मिल रहे आरक्षन की समिक्षा इस उद्देश्य से की जाए कि वह और अधिक प्रभावी एवं उपयोगी कैसे हो सके क्या यह नहीं देखा जाना चाहिए कि जो वर्ग आरक्षन के दायरे में है वे उससे उचित रूप से लाभानवित हो सके हैं या नहीं निसंदेह यह भी देखे जाने की जरूरत है की केवल पात्र लोगों को ही आरक्षन कैसे मिले यह इसलिए आवश्यक है क्योंकि आरक्षन का लाब उठा चुके लोगों के परिजन भी उसका फायदा उठाने में लगे हुए हैं क्रीमी लेयर की व्यवस्था ने इसे और आसान बना दिया है लेकिन सायद ही कोई दल हो जो क्रीमी लेयर को तारकिक बनाने की वकालत करता हो बहतर होगा की आरक्षन की समिक्षा के तौर तरीकों पर बहस सुरू हो आरक्षन सोसित वन्चित तबकों और पिछडे वर्गों को सामाजिक तौर पर आगे लाने वाली व्यवस्था है लेकिन बीते कुछ सालों में यह धानना बन गई है की यह सरकारी नौकरी पाने का जर्या है दत्ता त्रे होस बले ने आरक्षन की समिक्षा के सवाल पर यह सही कहा की यह नेड़े लेना इससे जुड़े लोगों और नीत निर्धार को का काम है लेकिन इसमें संदेह है की हमारा राजनितिक वर्ग इसके लिए सहमत हो पाएगा इसके बावजूद उससे यह तो अपेक्षित है ही की वह निर्धन्ता निवारण के उपायों पर ज्यादा जोर दे क्योंकि तमाम तरक्की के बावजूद भारत में गरीबों की अच्छी खासी संख्या है सतर सब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन समापत हुआ अब बारी है असे सब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की वाईश आपको स्लो लग रही होगी क्योंकि जुकाम हुआ है हम दोनों लोगों को हुई तो आपको एड़्जेस्ट करना पड़ेगा कुछ समय तक जक तक की ह हमारा जुकाम सही नहीं हो जाता तो चलिए स्टार्ट करते हैं अस्ती सब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन स्टार्ट राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग की ओर से यह कहा जाना कोई नई बात नहीं की समाज में जब तक आर्थिक असमानता है तब तक आरक्षन जारी रहना चाहिए संग के सह सरकार्य वाह दत्तात्रेय होस बले की ओर से यह बात सायद इसलिए कही गई क्योंकि चंद दिनों पहले मोहन भागवत ने आरक्षन की समिक्षा की जरूरत जताई थी वह पहले भी कई बार आरक्षन की समिक्षा की जरूरत जता चुके हैं लेकिन वह जब भी ऐसा करते हैं तब कई दल और सामाजिक संगठन यह सोर मचाने लगते हैं की संग आरक्षन को खत्म करना चाहता है यही नहीं संग के साथ ही भाजपा को भी आरक्षन विरोधी करार देने की कोशिस होने लगती है जब ऐसा होता है तो भाजपापी रक्षात्मक मुद्रा में आ जाती है और इसी के साथ आरक्षन की समिक्षा का सवाल पीछे छूट जाता है ऐसा सायद इसलिए भी होता है क्योंकि आरक्षन वोट बैंक की राजनिती का हत्यार बन गया है आखिर जब अन्य सम्वैधानिक प्रावधानों की समय समय पर समिक्षा हो सकती है और जरूरत पढ़ने पर उनमें संसोधन हो सकता है तो फिर आरक्षन के संदर्व में ऐसा क्यों नहीं हो सकता समझना कठिन है की इसमें क्या हर्ज है S.E.S.T. आरक्षन के साथ अन्य पिछडे वर्गों को मिल रहे आरक्षन की समिक्षा इस उद्देश शे की जाए की वह और अधिक प्रभावी एवं उपयोगी कैसे हो सके क्या आज यह नहीं देखा जाना चाहिए की जो वर्ग आरक्षन के दाएरे में है वे उससे उचित रूप से लाभानवित हो सके है या नहीं निसंदेह यह भी देखे जाने की जरूरत है की केवल पात्र लोगों को ही आरक्षन कैसे मिले यह इसलिए आवश्यक है क्योंकि आरक्षन का लाभ उठा चुके लोगों के परजन भी उसका फायदा उठाने में लगे हुए है क्रीमी लेयर की व्यवस्थाने इसे और आसान बना दिया है लेकिन सायद ही कोई दल हो जो क्रीमी लेयर को तारकिक बनाने की वकालत करता हो बेहतर होगा की आरक्षन की समिक्षा के तौर तरीकों पर बहस सुरू हो आरक्षन सोसित वन्चित तबकों और पिछडे वर्गों को सामाजिक तौर पर आगे लाने वाली व्यवस्था है लेकिन बीते कुछ सालों में यह धारना बन गई है की यह सरकारी नौकरी पाने का जरिया है दत्ता त्रे होसबले ने आरक्षन की समिक्षा के सवाल पर यह सही कहा की यह निर्णे लेना इससे जुड़े लोगों और नेती निर्धारकों का काम है लेकिन इसमें संदेह है की हमारा राजनितिक वर्ग इसके लिए सहमत हो पाएगा इसके बावजूद उससे यह तो अपेक्षित है ही की वह निर्धनता निवारण के उपायों पर ज़्यादा जोर दे क्योंकि तमाम तरक्की के बावजूद भारत में गरीबों की अच्छी खासी संख्या है अगर आपकी गती नहीं बढ़ रही है तो आप इस्टैनो हेल्प लाइन यूटूब चैनल पर विजिट कर सकते हैं वहां आपको सभी डिक्टीशन प्लेइलिस्ट में मिलेंगे और इस्टैनो इस्पीडी रूल्स का भी एक प्लेइलिस्ट क्रियेट किया गया है वहां से आप चेक कर सकते हैं और जल्द ही आगे कि डिक्टीशन प्रोवाइट किये जाएंगे तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं 90 वड़ी प्यों डिक्टीशन डिक्टीशन स्टार्ट होगा थ्री सेकंड बाद स्टार्ट राष्टिय स्वयम सेबक संग की ओर से यह कहा जाना कोई नई बात नहीं कि समाज में जब तक आर्थिक असमानता है तब तक आरक्षन जारी रहना चाहिए संग के सह सरकारवाह दत्राती होसबले की ओर से यह बात सायद इसलिए कही गई क्योंकि चंद दिनों पहले मोहन भागवत ने आरक्षन की समिक्छा की जरुवत जताई थी वह पहले भी कई बार आरक्षन की समिक्छा की जरुवत जता चुके हैं लेकिन वह जब भी ऐसा कहते हैं तब कई दल और सामाजिक संगठन यह सोर मचाने लगते हैं कि संग आरक्षन को खत्म करना चाहता है यही नहीं संग के साथ भाजपा को भी आरक्षन विरोधी करार देने की कोश्च होने लगती है जब ऐसा होता है तो भाजपा भी रक्षात्मक मुद्रा में आ जाती है और इसी के साथ आरक्षन की समिक्छा का सबाल पीछे छूट जाता है ऐसा सायद इसलिए भी होता है क्योंकि आरक्षन बोट बेंक की राजनीत का हत्यार बन गया है आखिर जब अन्य संबैधानिक प्रावधानों की समय समय पर समीक्छा हो सकती है और जरूरत पढ़ने पर उनमें संसोधन हो सकता है तो फिर आरक्षन की संदर्व में ऐसा क्यों नहीं हो सकता समझना कठन है कि इसमें क्या हर्ज है कि SCST आरक्षन के साथ अन्य पिछडे बरगों को मिल रही आरक्षन की समीक्छा इस उद्दिश से की जाए कि वह और अधिक प्रभावी एवं ओपियोगी कैसे हो सकी क्या आज यह नहीं देखा जाना चाहिए कि जो वर्ग आरक्षन के दायरे में हैं वे उस से उचित रूप से लाभानवित हो सके हैं या नहीं निसंदे है यह भी देखे जाने की जरूत है कि केबल पात्र लोगों को ही आरक्षन कैसे मिले यह इसलिए आवास्यक है क्योंकि आरक्षन का लाभ उठा चुके लोगों के परिजन भी उसका फायदा उठाने में लगे हुए हैं क्रीमी लेयर की व्यवस्था ने इसे और आसान बना दिया है लेकिन सायद ही कोई दल हो जो क्रीमी लेयर को तारकिक बनाने की वकालत करता हो वहतर होगा कि आरक्षन की समीक्षा के तौर तरीकों पर बहस सुरू हो आरक्षन सोसित वन्चित तबकों और पिछडे वर्गों को सामाजिक तौर पर आगे लाने वाली व्यवस्था है लेकिन बीते कुछ सालों में यह धारना वन गई है कि यह सरकारी नौकरी पाने का जरिया है दत्तात्रे होसवले ने आरक्षन की समीक्षा के सवाल पर यह सही कहा कि यह निरना इलेना इससे जुड़े लोगों और नीती निर्धातकों का काम है लेकिन इसमें संदे है कि हमारा राजनीतिक वर्ग इसके लिए सहमत हो पाएगा इसके बावजूद उससे यह तो अपेक्षित है ही कि वह निर्धनता निवारन की उपायों पर ज्यादा जोड़ दे क्योंकि तमाम तरक्की के बावजूद भारत में गरीबों की अच्छी खासी संख्या है ये था 90 वर्ट पीम और अब समय है 100 वर्ट पीम का तो आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करेंगी कुछ सेकेंड बाद राष्टिय स्वयम सेवक संघ की ओर से यह कहा जाना कोई नई बात नहीं कि समाज में जब तक आर्थिक असमानता है तब तक आरक्षण जारी रहना चाहिए संघ की सह कारवाह दत्रात्रे होसवले की ओर से यह बात सायद इसलिए कही गई क्योंकि चंद दिनों पहले मोहन भागवत ने आरक्षण की समिक्छा की जरुद बताई थी वह पहले भी कई बार आरक्षण की समिक्छा की जरुद जता चुकी है लेकिन वह जब भी ऐसा करते हैं तब कईदल और सामाजिक संगठन यह सोर मचाने लगते हैं कि संघ आरक्षण को खत्म करना चाहता है यही नहीं संग के साथ ही भाजपा को भी आरक्षण बिरोधी करार देने की कोसिस होने लगती है जब ऐसा होता है तो भाजपा भी रक्षात्मक मुद्रा में आ जाती है और इसी के साथ आरक्षण की समिक्षा का सबाल पीछे छूट जाता है ऐसा सायद इसलिए भी होता है क्योंकि आरक्षण बोट बैंक की राजनीत का हत्यार वन गया है आखिर जब अन्य सम्वेधानिक प्रावधानों की समय समय पर समिक्षा हो सकती है और जरुवत पढ़ने पर उनमें संसोधन हो सकता है तो फिर आरक्षण के संदर्व में ऐसा क्यों नहीं हो सकता समझना कठन है कि इसमें क्या हर्ज है कि SCST के आरक्षण के साथ अन्य पिछडे बर्गों को मिल रहे आरक्षण की समेक्षा इस उद्द्यस से की जाए कि वह और अधिक प्रभावी एबं उपियोगी कैसे हो सके क्या आज यह नहीं देखा जाना चाहिए कि जो बर्ग आरक्षण के दाइरे में है बे उस से उचित रूप से लाभानवित हो सके हैं या नहीं निसंदे है यह भी देखे जाने की जरुवत है कि केबल पात्र लोगों को ही आरक्षण कैसे मिले यह इसलिए आवस्यक है क्योंकि आरक्षण का लाब उठा चुके लोगों के परिजन भी उसका फायदा उठाने में लगे हुए हैं क्रीमी लेयर की व्यवस्थाने इसे और आसान बना दिया है लेकिन सायद ही कोई दल हो जो क्रीमी लेयर को तारकिक बनाने की वकालत करता हो वहतर होगा कि आरक्षण की समीक्षा की तौर तरीकों पर बहस सुरू हो आरक्षण सोसित वन्चित तबकों और पिछडे वर्गों को सामाजिक तौर पर आगे लाने वाली व्यवस्था है लेकिन बीते कुछ सालों में यह धार्णा वन गई है कि यह सरकारी नौकरी पाने का जरिया है दत्रात्रे होसवले ने आरक्षण की समीक्षा के सवाल पर यह सही कहा कि यह निर्णाय लेना इससे जुड़े लोगों और नीती निर्धार्कों का काम है लेकिन इसमें संदे है कि हमारा राजनीतिक वर्ग इसके लिए सहमत हो पाएगा इसके बावजूद उससे यह तो अपेक्षित है ही कि वह निर्धनता निवारण की उपायों पर ज्यादा जोड़ दे क्योंकि तमाम तरक्की के बावजूद भारत में गरीबों की अच्छी खासी संख्या है यह था 100 वर्ड पीम और अब समय है 110 वर्ड पीम का डिक्टिशन लिखने से पहले आप लोगों से अंडरोध है कि डिक्टिशन को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपनी दोस्तों के साथ जरूर सेयर करें ताकि उन लोगों को भी इसका लाब मिल सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं 110 सब्द प्रति मिनट के डिक्टिशन डिक्टिशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड बाद स्टार्ट राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग की ओर से यह कहा जाना कोई नई बात नहीं की समाज में जब तक आर्थिक औसमानता है तब तक आरक्षन जारी रहना चाहिए संग के सह सरकार्यवाह दत्तात्रे होसबले की ओर से यह बात सायद इसलिए कही गई क्योंकि चंद दिनों पहले मोहन भागवत ने आरक्षन की समिक्षा की जरूरत जताई थी वह पहले भी कई बात आरक्षन की समिक्षा की जरूरत जता चुके हैं लेकिन वह जब भी ऐसा करते हैं तब कईदल और सामाजिक संगठन यह सोर मचाने लगते हैं कि संग आरक्षण को खत्म करना चाहता है यही नहीं संग के साथ ही भाजपा को भी आरक्षण विरोधी करार देने की कोशिस होने लगती है जब ऐसा होता है तो भाजपा भी रक्षात्मक मुद्रा में आ जाती है और इसी के साथ आरक्षण की समिक्षा का सवाल पीछे चूट जाता है ऐसा सायत इसलिए भी होता है क्योंकि आरक्षण वोट बैंक की राजनीती का हतियार बन गया है आखिर जब अन्य सम्वेधानिक प्रावधानों की समय समय पर समिक्षा हो सकती है और जरूरत पढ़ने पर उनमें संसोधन हो सकता है तो फिर आरक्षण के संदर्भ में ऐसा क्यों नहीं हो सकता समझना कठिन है की इसमें क्या हज है की S.C.S.T. आरक्षण के साथ अन्य पिछडे वर्गों को मिल रहे आरक्षण की समेक्षा इस उद्देशिशे की जाए की वह और अधिक प्रभावी एवं उपयोगी कैसे हो सके क्या आज यह नहीं देखा जाना चाहिए की जो वर्ग आरक्षण के दाएरे में हैं वे उससे उचित रूप से लाभानवित हो सके हैं या नहीं निसंदेह यह भी देखी जाने की जरूरत है की केवल पात्र लोगों को ही आरक्षण कैसे मिले यह इसलिए आवश्यक है क्योंकि आरक्षण का लाभ उठा चुके लोगों के परिजन भी उसका फायदा उठाने में लगे हुए हैं क्रीमी लेयर की व्यवस्थाने इसे और आसान बना दिया है लेकिन सायद ही कोई दल हो जो क्रीमी लेयर को तारकिक बनाने की वकालत करता हो बहतर होगा की आरक्षण की समिक्षा के तौर तरीकों पर बहस सुरू हो आरक्षण सोसित वंचित तबकों और पिछडे वर्गों को सामाजिक तौर पर आगे लाने वाली व्यवस्था है लेकिन बीते कुछ सालों में यह धारना बन गई है की यह सरकारी नौकरी पाने का जर्या है दत्तात्रिय होस बले ने आरक्षण की समिक्षा के सवाल पर यह सही कहा की यह नेड़े लेना इससे जुड़े लोगों और नीति निर्धारकों का काम है लेकिन इसमें संदेह है की हमारा राजनितिक वर्ग इसके लिए सहमत हो पाएगा इसके बावजूद उससे यह तो अपेक्षित है ही की वह निर्धनता निवारण के उपायों पर यादा जोड़ दे क्योंकि तमाम तरक्की के बावजूद भारत में गरीबों की अच्छी खासी संख्या है अगर आपको डिक्टिशन अच्छा लगा हो तो अपनी अच्छे अच्छे रिब्यूस कमेंट बॉक्स में अवश्य दे ऐसे ही प्रति दिन आपको डिक्टिशन मिलता रहेगा प्राता हो 6 बजे तो अगर आप चैनल पर न्यूँ है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिया और बगल में चो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूले और हमारे स्टैनो हेल्प